तो 36 गड़ में नई भर्ती 2023 जी हाँ आप सभी को बताना चाहता हूँ कि 36 गड़ में 2023 में जो है सबसे बड़ी भर्ती जो है आप सभी students के लिए होने वाला है जिसमें 14,000 नए सिक्षकों के पोश्टर होने वाला है और इसके साथ ही 14,000 नए सिक्षक के भर्ती के साथ साथ वि सिस्टार के नार्त तरि के साहाđ ग्रेट टू के लिए साहाऋ ग्रेट त्रही के लिए वहां शाला के लिए ब्रीटे के लिए पोश्ट जो होने वाला है अगर तर सिलदार के बात करें तो इसके लिए ग्रेजुएसंस कंप्लिट होना चाहिए साहे ग्रेड टू और थ्री के बात करें तो इसके लिए आपका सबसे पहले आपका बारवी पास होना चाहिए बारवी आपका मादमिक सुछमंदा राइपूर बोर्ड से होना चाहिए और साथ मे प्लकुल हो और डेफिनेटि इसके लावे दन कर सकते हैं वहीं अगर हम बात करें आपके सिख्चक भरती परिक्षा के और ब्रीध्य के लिए जो है कम से कम इनिमाम आपका आठवी पास होना चाहिए यदि आप आठवी पास हैं आप ब्रीध्य के लिए आवेदन कर सकते हैं वहां चालक के बात करें तो वहां चालक के लिए भी आपका दस्ती कम से कम होना चाहिए और साथ में आपका driving license होना बहुत जादा निवारी है यदि driving license है वहां चालक के लिए आप eligible हो salary आपको अच्छा मिलेगा और सिख्शक के बात करें जो 14,000 नए सिक्षक भरती परिक्षा आपके होने वाला ही है 14,000 नए सिक्षक भरती परिक्षा हर एक माईने में बहुत जादे इंपोर्टेंट है तो 36 गड़ में अगर आप सिक्षक बनना चाहते हैं तो इसके लिए जो है ग्रेजुएसंस कंप्लीट होना चाहिए इशनातक के डिग्री आपका होना चाहिए यदि आपका ग्रेजुएसंस कंप्लीट हो चुका है इशनातक के डिग्री आपका कंप्लीट हो चुका है तो आप जो है 36 गड़ में इसके लिए बिल्गूल इलिजिबल हो किसी भी तरह से कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है और ग्रेजुशन के साथ साथ आपका बीएड होना चाहिए या फिर आपने एमेड किया है तो आप इसके लिए इलिजिबल हो और साथ में आपका टेट एक्जाम्स जो टीचर इलिजिबलीटी टेस्ट है तो जिनका भी अगर टेट एक्जाम्स के लिए बहुत जादा इंपॉटेंट है तो जिनका भी अगर टेट एक्जाम्स क्वालिफाई हो चुका है बहुत अच्छी बात है लेकिन जिनका टेट एक्जाम्स क्वालिफाई नहीं हुआ है उन सभी स्टूडेंट्स को बोलना चा करें तो जनरल के डिग्रेवाले स्टुडेंटपो 90 नमबर रहना है यानि सच को 50 विएल फॉस्ट सब्सक्राइं को सब्दोन WIN और ऐसे फुर newest अब प्रतिशत दिन आपका सेलेक्शन स्फिर हो जाता है आपको सिर्फ काम करने आपको सिर्फ मेहनत करने क्योंकि मेहनत का परणा मेहनत का रिजाल्ट जो है डेफिनेटली अच्छा होता है सुरवात में भले ही नजर ना है लेकिन जब आप काम करते जाओगे प्रयास करते जाओ गोना तब वो चीजे नजर आती हैं और नए सिक्षक भरती परिक्षा दो जर्टाइस ये काफी जादे important है जिसमें आपके 14,000 नए सिक्षक भरती परिक्षा जो आपका होने वाला है 14,000 सिक्षक भरती परिक्षा हर एक माईने में important होता है आपके government jobs के लिए, competitions exams को क्वालिफाई करने के लिए आग़े बढ़ने के लिए, हर एक काम्याबी को पाने के लिए, हर एक सफलता को पाने के लिए सिर्फ आपको मेहनत करने हैं, सिर्फ आपको काम करने हैं तो जितना ज्यादा आप काम करोगे, जितना ज्यादा आप हाडवा करोगे, जितना ज्यादा प्रिप्रेशन्स करोगे, जितना ज्यादा पहनत करोगे, उतने ही ज्यादा बेश होगा, उतने ही ज्यादा शक्तिज़ और उतने ही ज्यादा कामियाबिया आपको मिल पाएगे होगा सोना जोए अपने काम के प्रती अपने हार्ड वक के प्रती तो जितना जादा खुद के प्रती मेहनत करोगे हार्ड वक करोगे तो डिफिनिट्ली है कि इसमें आपको काम्याभी मिल पाएगा डिफिनिट्ली है कि इसमें सफलता है आपको मिल पाएगे इसलिए काम करना महनत करना भूत ज़्यादा ज़्यूर्य है, तो जितना जादा होशक के काम करो जितना जादा होशक के महनत करो और शिक्षक भरती पर इकश्चक में लिए तैいき arriba करने सुरू कर सकते हैं और कोई अगर बोले की ये competency rex samma तेरे बहुत की बात नहीं है तेरे जैसे तू बहुत देखे हैं मुझे नहीं लगते कि तू competition exams को qualify कर पाएगा वैसे भी तू ज़्यादा intelligent नहीं है नहीं तुझे बाकिस subject के बारे में knowledge है बेशक कोई भी knowledge नहों कोई बात नहीं लेकिन अगर आपने ठान लिया सो ठान लिया अगर आपने आपका वो dream से अगर आपका vision है कि जिन्दगी में आगे बढ़ना है कामयाबी हासिल करना है प्रशिद्धी हासिल करना है तो definitely आज नहीं तो कल वो सभी कामयाबी आज नहीं तो कल वो सभी प्रशिद्धी आपको जो है मिल पाएगा और लोगों की बातों पर बिल्कुल भी यह मैं सोचने कि आप लोग क्या बोलेंगे लोग क्या सोचेंगे लोगों का opinion क्या होगा लोगों का opinion के बारे में क्यों सोच रहे हैं अगर आपके जेब में पैसे नहीं है तो क्या लोग आपकी help कर लेंगे क्या लोग आपकी मदद करेंगे क्या अभी के डेट में 100 रुपे तो बहुत दूर के बाद एक रुपे भी वह आपको देने के लिए तयार नहीं है तो लोगों के बारे में फिर क्यों सोच रहे कि लोग क्या बोलेंगे, लोग क्या सोचेंगे लोगों को पीनियन क्या होगा इन सबी चीजों के बारे में मत सोचो क्य可 optimGreen क्यों बोलते हैं लोगों का काम होता है ओंडहीं कहने लोग आज भी जलेंगे तुमसे कल भी जलेंगे जब भी तुम काम्याभी के सबस्फलता को पाने वाले रहोगे सफलते कि सीखर तक पहुंचने वाले रहोगे लोग आएंगे बोलेंगे तुझसे नहीं हो पाएगा बहुत से चीज़े बोलेंगे तुमको हर एक वक्त हर एक रोज डी मोटिवेट करने की कोशिश में लगे रहते लेकिन आपको इन सबी चीज़ों से मतलब नहीं है आपको स असला वो मनजर भी आएगा प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा तक करना बैठ मंजिल के मुशाफिर मंजिल भी मिलेगी और मंजिल पर मिलने का मज़ब भी आएगा एक दिन जब आपकी जिंदेगी बहतर हो जाएगा आपको सभी काम्याबी सभी सफल दाय मिल तो स्विचर को ब्राइट करने के लिए उस फ्यूचर को इन्हाइंस करने के लिए लगातार काम करते रहना लगातार महनत करते रहना लगातार कोशिश करते रहना प्रयास करते रहना क्योंकि अभी आप अगर आज कोशिश करोगे तो आने वाले टाइम में आपका इस फ्य एक एंसिस है वीडियो फसंद आया हो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना चैनल परना है तो चैनल को सब स्क्राइब कर लेना साथ पर बेल नोटिफिकेशन को अंड करके रख लेना और वीडियो को शेयर जरूर करना वीडियो को को मैं बोलता हूं क्योंकि बहुत सी इस्टूडेंट होते हैं जिन तक विडियोस नहीं पहुंस पाता उन तक जानकारी नहीं मिल पाता प्लीस उन लोगों तक विडियोस को शेयर किजिए आप लोगों से यह रिक्वेश्ट है ताकि वह सबी स्टूडेंट भी अपने जिंद ये नफसु इडियो में